नमस्कार, मैं हूं dharmesh patel, आप देख रहे हैं KANHA studio YouTube channel. इस वीडियो में आपका छोटा सा कंफ्यूजन दूर करना चाहता हूं। जैसा कि अभी रोलैंड फैंटम 06 और फैंटम 6 Keyboard लांच हुआ लगभग दो साल से भी ऊपर हो चुका है। फैंटम 6 Keyboard पहले आया था, उसका लगभग तीन साल के आसपास भी हो चुका होगा। फैंटम 06 का अभी दो साल शायद होने वाला है। तो अभी क्या हो रहा है, फैंटम 06 Keyboard ले रहे हैं और फिर बेच देते हैं कुछ महीनों में ही। उसका रीज़न क्या है, जैसे कि सबसे पहले जब XPS 10 और XPS 30 जब 2015 और 16 के आसपास आया था, तभी भी ऐसा ही था कंडीशन कि भाई XPS 30 और XPS 10 successful Keyboard नहीं है। इसका एक ही कारण था कि उसका अच्छा backup किसी ने बना ही नहीं था। तो एक आर्टिस्ट होता है तो उसके मन में तो होता है कि नया Keyboard आया तो कुछ तो नया होगा इसमें, ऐसा सोच के बड़े उत्साह के साथ XPS 30 हो XPS 10 हो, उस समय भी ऐसा ही हुआ था, जल्दबाजी में Keyboard ले लेते हैं, फिर मज़ा नहीं आता, उसका डेप्थ नहीं है, Keyboard अच्छा नहीं है, ऐसा करके फिर बेच दिया। ऐसा बहुत हुआ था उस समय। लेकिन अभी देखो तो Roland XPS 30, Roland XPS 10 काफ़ी अच्छा मार्केट बना चुका है, काफ़ी। तो अभी भी ऐसा ही हो रहा है, फैंटम 06 Keyboard में भी हो रहा है और फैंटम 6 में भी हो रहा है। लोगों को लग रहा है, एक आर्टिस्ट को ऐसा लग रहा है Keyboard बहुत उत्साह के साथ तो ले लिया, लेकिन फिर उनको लगता है कि Keyboard अच्छा नहीं है, tones अच्छा नहीं बज रहा है, डेप्थ ही नहीं है। भाई फैंटम 06, फैंटम G6 पुराने Keyboard के साथ हम कंपेयर करते हैं, X6 के साथ, XP 60 और XP 30 के साथ कंपेयर करके देखते हैं कि भाई ये फैंटम 06 का तो डेप्थ ही नहीं अच्छा मिल रहा है। तो ऐसा सोच के फिर मान लेते कि ये Keyboard अच्छा नहीं है, सक्सेसफुल नहीं है, ऐसा करके फिर बेच देते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से यही कहना है कि जब तक अच्छा backup नहीं तैयार होता है तब तक कोई भी Keyboard कामयाब नहीं हो पाता है। तो हमने यही काम किया है लगातार, अभी 6-7 महीने से बहुत सारे ऐसे यूज़र जो फैंटम 06 में स्किन बोलते हैं, तो उसको हमने मॉडिफाई किया है और काफ़ी टेस्टिंग भी किया है, और जितना भी हो सके हमने प्रयास करते करते काफ़ी हद तक सफलता भी मिल चुकी है। लेकिन क्या है, समय चाहिए, tones एडिट करने के लिए काफ़ी समय चाहिए, काफ़ी मेहनत लगती है, काफ़ी मेहनत लगती है। तो उसके हिसाब से जैसे कि XPS 30 और 10 में क्या हुआ कि पहला जो backup आया था कंपनी ने जो इंडियन tones के हिसाब से जो दिया था उसमें कुछ कुछ tone ऐसे अच्छे थे, बाकी पूरा backup काम का नहीं था उतना, मतलब अच्छे डेप्थ नहीं था उसमें। तो ऐसा चलता रहा और धीरे धीरे जिसने भी अच्छे अच्छे tones एडिट किए और काफ़ी अच्छा धीरे धीरे मार्केट में backup आने लगा, तो ये Keyboard मार्केट में अच्छे से चल रहा है अभी। तो इसी तरह से फैंटम जीरो सिक्स और फैंटम सिक्स में भी जितना अच्छे से अच्छा एडिट होता जाएगा उतना ही अच्छा अच्छा उसका backup तैयार होता जाएगा और डेप्थ आपको क्वालिटी मिलती जाएगी। और एक समय ऐसा आएगा कि वो Keyboard मार्केट बना देगा धीरे धीरे, लेकिन एकदम से मार्केट उसका बन जाए, अच्छा backup आ जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। क्योंकि एक एडिटर के लिए जो tones एडिट करते हैं जैसे हम कर रहे हैं, तो Keyboard को समझना और समझ के उसमें जो एडिट करने के जो पैरामीटर है उसके हिसाब से जो काम करना है, उसके बाद जो रिजल्ट मिलता है, बहुत कुछ सोच समझ के काम करना पड़ता है। जब Keyboard समझ में आता जाता है, जितना समझ में आता है उतना ही अच्छा काम होता जाता है। तो यही कहना था इस वीडियो के माध्यम से, क्योंकि इसमें है कंपनी ने कुछ ऐसा बनाया ही है जो सक्सेसफुल होकर रहेगा, लेकिन Keyboard जिसको समझ में आएगा वही एडिट कर सकता है। बाकी ऐसा कह देने से नहीं होता है कि ये Keyboard सक्सेसफुल नहीं है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।